Friends welcome to my channel learnwithkiru. आज हम पढ़ेंगे एसोसिएशन ऑफ एट्रीब्यूट्स के बारे में। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। ये हमारा स्टैटिक्स का एक टॉपिक है। तो इसको पढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए कि कोई भी जो डाटा होता है उसको हम टू टाइप्स में बांट सकते हैं। लाइक एज कोई भी चीज़ है उसको एक तो वो हो गई जिसको हम क्वांटिटेटिव फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं। क्वांटिटेटिव मतलब जिसकी हम कैलकुलेट कर पाएँ। जैसे किसी का वेट है तो हम बता सकते हैं इसमें फिफ्टी के जी वेट है, सिक्सटी के जी वेट है। लेकिन एक हमारा डाटा होता है जो क्वालिटीज़ को रेफर करता है, ठीक है, मतलब जिसको हम क्वांटिटेटिव फॉर्म में एक्सप्रेस नहीं कर सकते, जिनको हम नंबर की फॉर्म में एक्सप्रेस नहीं कर सकते। जैसे किसी की अच्छाई, होनेस्टी हो गई, ठीक है, किसी की जो क्या बोलते हो फेयरनेस, किसी का जो बिलीफ, ये जो हमारे एट्रीब्यूट्स होते हैं, क्योंकि एट्रीब्यूट्स का मतलब होता है गुण, किसी की क्वालिटीज, ठीक है। तो जो एसोसिएशन ऑफ एट्रीब्यूट्स है इसमें हम रिलेशनशिप समझेंगे किसके बीच में, जो भी हमारे ऐसे मतलब एट्रीब्यूट्स होते हैं जिनको हम क्वांटिटेटिव फॉर्म में एक्सप्रेस नहीं कर सकते उनके ऊपर, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए ब्यूटी, डीफनेस, ब्लाइंडनेस, कलर वगैरह, ठीक है। तो वो कहता है कि जो एट्रीब्यूट्स होता है उसका मतलब होता है कोई क्वालिटी या कोई भी करेक्टरिस्टिक्स, मतलब उसका फीचर्स, ठीक है, किसी भी ऑब्जेक्ट का, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो कहता है कि जो हमारे एट्रीब्यूट्स होते हैं, ठीक है, उनको हम भाई जैसे भाई एग्जांपल दे रखा है, जैसे पॉपुलेशन है उसको हम मेल फीमेल में बांट सकते हैं, मैरिड अनमैरिड में बांट सकते हैं, एजुकेटेड अनएजुकेटेड में बांट सकते हैं। तो ये हम रिलेशन यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। तो कहता है कि दी मेथड ऑफ एसोसिएशन, मतलब जो भी मेथड होता है एसोसिएशन का, उसको हम यहाँ पे यूज करते हैं रिलेशनशिप समझने के लिए दो एट्रीब्यूट्स में। एग्जाम्पल के लिए भाई हम ये देखना चाहिए जो आइज कलर है फादर का और सन का, उसके बीच में क्या रिलेशन है, एसोसिएशन मतलब उसके बीच में क्या रिलेशन है, ठीक है, क्योंकि जो एसोसिएशन होता है वो एक टेक्निक होती है जिसकी हेल्प से हम रिलेशनशिप समझ सकते हैं दो एट्रीब्यूट्स के बीच में। तो हमने क्या समझा, एट्रीब्यूट्स तो हो गए किसी भी ऑब्जेक्ट के फीचर्स, उसकी क्वालिटीज, और एसोसिएशन हो गया उन एट्रीब्यूट्स के बीच में रिलेशन, ठीक है। तो एसोसिएशन का मतलब होता है रिलेशनशिप की नहीं भी दो फिनोमिना के बीच में, दो एट्रीब्यूट्स के बीच में, जिनका साइज हम मेजर नहीं कर सकते, मतलब जिनको हम क्वांटिटेटिव फॉर्म में एक्सप्रेस नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे हमें कोरिलेशन और एसोसिएशन में डिफरेंस बताया। कोरिलेशन भी हम पहले वाले वीडियोस में पढ़ चुके हैं, क्योंकि कोरिलेशन क्या होता है जो हमें दो वेरिएबल्स के बीच में रिलेशनशिप बताता है, जबकि जो एसोसिएशन होता है वो हमें दो एट्रीब्यूट्स के बीच में रिलेशनशिप बताता है। जो कोरिलेशन होता है उसको हम क्वांटिटेटिव टर्म में क्लासीफाई कर सकते हैं, जबकि एसोसिएशन की केस में हम क्या करते हैं, जो एट्रीब्यूट्स होते हैं उनको हम ये देखते हैं कि वो उस टाइम पे प्रेजेंट है या एब्सेंट है, मतलब पॉजिटिव है या नेगेटिव है, उसकी फॉर्म में क्लासीफाई करके चलते हैं।
फिर क्या कह रखा है, जो कोरिलेशन एनालिसिस होता है वो क्या होता है, वो कोवेरिएंस के ऊपर बेस होता है दो वेरिएबल्स के बीच में, ठीक है। जबकि जो एसोसिएशन ऑफ एट्रीब्यूट्स होता है वो हमेशा प्रेजेंट होगा नहीं होगा ये हमें देखना पड़ता है, ठीक है। उसके बहुत सारे केसेस हो सकते हैं। और जो कोरिलेशन को निकालने का जो मेथड होता है उससे ईजी हमारा एसोसिएशन का मेथड होता है। अब बात आती है, कुछ टर्म्स होते हैं, कुछ कंसेप्ट्स होते हैं जो रिलेटेड होती हैं हमारी एसोसिएशन ऑफ एट्रीब्यूट से, तो हम उनको समझेंगे। तो कहता है कि पॉजिटिव एंड नेगेटिव एट्रीब्यूट, तो पॉजिटिव होगा जब कोई भी एट्रीब्यूट प्रेजेंट है, ठीक है, और नेगेटिव होगा जब कोई भी एट्रीब्यूट प्रेजेंट नहीं है, मतलब एब्सेंट है। तो जो प्रेजेंट होगा, जो पॉजिटिव एट्रीब्यूट होंगे उन्हें हम कैपिटल लेटर से दिखाएंगे, जो भी हमारे इंग्लिश अल्फाबेट्स के होते हैं लाइक ए बी सी। और जो अगर वो एट्रीब्यूट प्रेजेंट नहीं होगा, मतलब एब्सेंट होगा, ठीक है, तो हम उसको स्मॉल लेटर से दिखाएंगे, जैसे अल्फा बीटा ग्रीक लेटर जो होते हैं उनकी हेल्प से, ठीक है। फिर यहाँ पे हमें दे रखा है कॉम्बिनेशन, मतलब जो दो एट्रीब्यूट्स होते हैं उनके बीच में जब हम कॉम्बिनेशन बना के चले, जब हम उनके बीच में रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करके चले, क्या, क्योंकि हम यहाँ पे अलग अलग ग्रुप के जो भी एट्रीब्यूट्स होते हैं उनके बीच में कॉम्बिनेशन समझते हैं, तो हम उसको कैसे दिखाएंगे। जैसे भाई ए हमने अगर यहाँ पे मेल मानना है, बी को हमने यहाँ पे ग्रेजुएट मानना है, तो अगर हमें ग्रेजुएट मेल्स लिखना हो तो हम लिखेंगे ए बी, ठीक है। जैसे A beta non graduate male, A alpha और B graduate male, alpha beta non graduate female. तो ये आगे क्वेश्चन आएंगे, आप उनसे समझ पाओगे। फिर बात आती है क्लास की फ्रीक्वेंसी, तो जो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस होती हैं हर क्लास में उसको ही हम उसकी क्लास की फ्रीक्वेंसी बोलते हैं कि भाई आपने हर क्लास में कितनी ऑब्जर्वेशंस की हैं वो उसकी फ्रीक्वेंसी कहलाएगी, और इसको हम ब्रैकेट से क्लोज करके दिखाते हैं, ठीक है। क्लासेस, फिर बात आती है क्लासेस कौन कौन सी होगी, तो पॉजिटिव क्लास हो सकती है, नेगेटिव हो सकती है और कॉन्ट्ररी। तो पॉजिटिव होगी जब एब्सेंट हो कोई एट्रीब्यूट, नेगेटिव होगी जब कोई भी एट्रीब्यूट प्रेजेंट नहीं हो, और कॉन्ट्ररी होगी मतलब एक जो हमारा एट्रीब्यूट है जो प्रेजेंट है वो है ना दूसरे एट्रीब्यूट, मतलब देखो दो जो कॉन्ट्ररी क्लास होगी उसमें क्या होगा भाई, कॉम्बिनेशन होगा ऐसे एट्रीब्यूट्स का कि एक एट्रीब्यूट तो उसका प्रेजेंट और दूसरा उसका एब्सेंट है, ठीक है, और उसको हम कॉम्बिनेशन फॉर्म में कॉन्ट्ररी फॉर्म में दिखा देंगे, जैसे एक प्रेजेंट और एक एब्सेंट है, यहाँ पे ए और बीटा या अल्फा और बी की फॉर्म में दिखाया गया है। फिर बात आती है नंबर ऑफ क्लासेस हमें निकालना हो तो उसका हमें फॉर्मूला दिया गया है कि थ्री की पावर एन कर देंगे, क्योंकि एन का मतलब होता है कितने एट्रीब्यूट्स हैं, ठीक है। जैसे भाई एक एट्रीब्यूट है थ्री की पावर वन कर देंगे तो नंबर ऑफ क्लासेस हमारे थ्री आ जाएंगी, ठीक है। अब बात आता है order of the frequency and class frequency. तो कहते हैं कि जो ऑर्डर होता है ना उसको हम कैसे लिखते हैं, जैसे first order, second order, third order, ठीक है। अगर कोई क्लास है उसमें एक एट्रीब्यूट है तो हम उसको फर्स्ट ऑर्डर बोलेंगे, अगर उसमें दो एट्रीब्यूट है तो उसे सेकंड, और अगर तीन एट्रीब्यूट है तो थर्ड। जैसे जीरो ऑर्डर कब होगा, जब कोई भी एट्रीब्यूट नहीं होगा। फर्स्ट ऑर्डर जब उसमें एक एट्रीब्यूट है, ठीक है। सेकंड ऑर्डर जब उसमें दो एट्रीब्यूट है, ठीक है, जैसे ए बी इस टाइप से। और अल्टीमेट होती है लास्ट, ठीक है। अल्टीमेट में क्या होगा, जब दो ही एट्रीब्यूट होंगे तो सेकंड जो ऑर्डर होगा वो हमारा अल्टीमेट क्लास फ्रीक्वेंसी होगा। अगर तीन एट्रीब्यूट है तो जो थर्ड ऑर्डर होगा वो हमारा अल्टीमेट क्लास फ्रीक्वेंसी होगा। और अल्टीमेट क्लास फ्रीक्वेंसी को निकालने के लिए क्या करेंगे, टू की पावर एन करेंगे। अब बात आती है कि भाई हम कैसे दिखाएंगे, तो याद रखना जो हमारा जो एट्रीब्यूट्स का केस होता है उसको हम नाइन स्क्वायर टेबल की हेल्प से दिखाते हैं। जैसे अगर टू बाई टू मैट्रिक्स होगी तो हम उसको दिखाएंगे, जैसे ए और अल्फा, बी और बीटा। आपको ये याद करना होगा कि आपको ये कैसे प्रेजेंट करना है, ठीक है। इधर हम टोटल केस दिखाते हैं, तो यहाँ पे कैसे दिखाएंगे कि ए का बी से कॉम्बिनेशन बना तो ए बी, फिर अल्फा का बी से कॉम्बिनेशन बना तो अल्फा बी, फिर ए का हमारा बीटा से बना तो अल्फा बीटा, और फिर अल्फा का बीटा से बना तो अल्फा और बीटा। यहाँ पे टोटल होता है इनका ए, फिर अल्फा का टोटल यहाँ पे बी और बीटा का टोटल यहाँ पे कंप्लीट जो एन कितने नंबर ऑफ टर्म्स हैं वो वाला, ठीक है। अब क्या होता है कि इस टेबल की हेल्प से हम वो टर्म निकालते हैं जो हमें नहीं दी गई होती हैं, ठीक है। यहाँ पे हमें रिलेशन भी बताया गया भाई इन सभी का सम ए होगा, उन दोनों का सम अल्फा होगा, ठीक है। और कंप्लीट एन हमारा इन जो बीच में जो भी हमने कैलकुलेट किए रिलेशंस एस्टेब्लिश किए उन सब का सम हमारा क्या होता है, एन होता है, ठीक है। तो ये बस वही बताया गया है। अगर आपने टेबल को समझ लिया तो आपको इनको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे यहाँ पे हमें एग्जाम्पल दिया गया है, हमें ए बी दे रखा है सौ, ए हमें दे रखा है तीन सौ, ठीक है, बी हमें दे रखा है छः सौ और एन हमें दे रखा है एक हज़ार। तो क्या बोल रखा है हमें ये मिसिंग टर्म्स निकालने हैं, जो भी मिसिंग हमारे एट्रीब्यूट्स हैं, जो भी हमने रिलेशनशिप बनाया, तो कैसे निकाल, देखो यहाँ पे हमारे पास वन थाउजेंड एन है और बी हमारे पास छः सौ है, तो हम बीटा भी निकाल सकते हैं कैसे, वन थाउजेंड में से छः सौ घटा के, ठीक है, तो ये हमारा आ गया चार सौ। ऐसे ही हमारे पास ए बी सौ है और बी हमारे पास छः सौ है, तो हम अल्फा बी निकाल सकते हैं सौ को इसमें से घटा के, तो मतलब आ गया पाँच सौ। अब हमारे पास ए तीन सौ है और ए बी सौ है, तो हम इसमें ए बी को घटाएंगे तो हमारे पास ए बीटा आ जाएगा, कितना आ गया दो सौ। अब हमारे पास ए बीटा हमारे पास दो सौ है, बीटा हमारे पास चार सौ है, तो अल्फा बीटा हम निकाल सकते हैं यहाँ से घटा के तो दो सौ, और इन दोनों का सम हमारा क्या आ जाएगा अल्फा। तो इस तरह से हम ये सारे टर्म्स को निकाल सकते हैं। तो ऐसे ही हमें ये सारे क्वेश्चन दिए गए हैं। अब बात आती है कंसिस्टेंसी ऑफ डाटा, अगर हमें चेक करना है तो हम कैसे करेंगे कि भाई कोई भी डाटा हमें दिया गया है वो कंसिस्टेंट है या नहीं। तो इस इस चीज़ को चेक करने के लिए हम ये देखेंगे कि जो हमारी अल्टीमेट क्लास फ्रीक्वेंसीज हैं वो नेगेटिव तो नहीं है। अगर वो नेगेटिव होंगी तो तो वो हमारी इनकंसिस्टेंट कहलाएंगी, और अगर वो पॉजिटिव होंगी तो वो हमारी कंसिस्टेंट कहलाएंगी। तो इसको निकालने का क्या प्रोसेस है, सबसे पहले तो जो भी हमें डाटा दिया गया है उसको नाइन स्क्वायर टेबल में हमें पुट करना है, ठीक है। फिर जो भी अननोन कोई भी अगर डाटा बचा हुआ है, फ्रीक्वेंसी बची हुई है, तो उसको हमें कैलकुलेट करना है। फिर जो अल्टीमेट क्लास फ्रीक्वेंसीज होंगी like as alpha A B, alpha A और बीटा, अल्फा और बी और अल्फा बीटा, इनको देखेंगे कि अगर इनमें से कोई भी नेगेटिव होगी ना तो वो हमारा इनकंसिस्टेंट कहलाएगा। जैसे एग्जाम्पल हमें दिया गया है यहाँ पे कि हमारे पास ए था 200, बी था 300, एन था 1000, ठीक है। अब यहाँ से घटा के तो हमने ये 700 निकाल लिया, इसमें से ये घटा के हमारा ये आ गया, तो मतलब ये सारी हमने निकाली। तो लास्ट में हमने देखा कि हमारी जो एक फ्रीक्वेंसी है वो क्या है, नेगेटिव है, और ये हमारी क्या है, अल्टीमेट फ्रीक्वेंसी है, तो हमारा यहाँ पे डाटा क्या है, इनकंसिस्टेंट। ऐसे ही हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया, लेकिन हमारे कोई भी फ्रीक्वेंसी है, जो अल्टीमेट फ्रीक्वेंसी वो नेगेटिव नहीं है, सारी पॉजिटिव है तो ये हमारा डाटा क्या होगा? कंसिस्टेंट। तो बस हमें ये देखना है कि कोई अल्टीमेट फ्रीक्वेंसी अगर नेगेटिव आ रही है कैलकुलेट करने के बाद तो हमारा डाटा इनकंसिस्टेंट हो जाएगा। ठीक है, जैसे यहाँ पे 500 पर्सन्स थे, सर्वे किया गया तो टोटल हो गए 500 और 410 थे वो टी को प्रेफर कर रहे थे और 380 कॉफ़ी को 270 दोनों को लाइक कर रहे तो हमने टेबल में पुट कर दिया, भाई मान लिया ए है वो टी को डिनोट कर रहा है और बी है वो हमारा कॉफ़ी को डिनोट कर रहा है, तो टोटल तो हमें ए का भी दिया गया और बी का भी दिया गया और दोनों जो लाइक करे वो दिया गया, तो यहाँ से घटा के हम ये निकाल लेंगे, इसमें से घटा के ये निकाल लेंगे, इसको इसमें से घटा के ये निकाल लेंगे, तो इस तरह से हम इसको कैलकुलेट कर लेंगे। अगर कुछ भी नेगेटिव आएगा तो मतलब वो हमारा इनकंसिस्टेंट होगा। तो हमने देखा अल्फा बीटा हमारा नेगेटिव और ये हमारे अल्टीमेट क्लास फ्रीक्वेंसी है, तो ये डाटा क्या हो जाएगा? इनकंसिस्टेंट। अब बात आती है एसोसिएशन ऑफ एट्रीब्यूट्स के बारे में। तो कहता है कि एक एट्रीब्यूट भाई कितने केसेस में अपीयर हो रहा है, ठीक है, दूसरे एट्रीब्यूट के साथ। ये हम नॉर्मली एसोसिएशन के लिए देखते हैं, लेकिन जब स्टैटिक्स की बात आ जाती है तो उसको देखने के लिए है ना हमें ना कुछ रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करना पड़ता है। ठीक है, तो देखो काइंड ऑफ एसोसिएशन में ये तरह भाई पॉजिटिव एसोसिएशन, या तो जो दोनों एट्रीब्यूट्स हैं वो एक साथ प्रेजेंट हो या दोनों एक साथ एब्सेंट हो, तो वो हमारा पॉजिटिवली या मेयरली एसोसिएटेड एट्रीब्यूट कहलाएगा। तो उस उस टाइम पे हमें क्या निकालना है, ए बी ग्रेटर देन होना चाहिए हमारा किससे, ए बी अपॉन में एन से। मतलब ये हमारी जो ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी है ना वो हमारी, ये हमारी ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी होती है और ये हमारी एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी है। तो जो हमारी ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी है वो हमारी एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होनी चाहिए। डिसएसोसिएशन या नेगेटिव में क्या होगा, एक एट्रीब्यूट प्रेजेंट है दूसरे एब्सेंट एट्रीब्यूट के साथ, तो उस टाइम पे हमारी एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी से। और इंडिपेंडेंस, कोई मतलब प्रवृत्ति कोई किसी के ऊपर प्रेजेंट हो ना हो, मतलब एक दूसरे पे कोई डिपेंडेंट नहीं है, उस केस में हमारा ये दोनों बराबर होते हैं, ऑब्जर्व भी और एक्सपेक्टेड भी। ठीक है, मतलब कोई टेंडेंसी नहीं है कि वो दोनों साथ आए या दोनों साथ में ना आए। ठीक है, अब बात आती है कि भाई एसोसिएशन हमें निकालना हो तो हम कैसे निकालें। कई बार हमसे क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि भाई एसोसिएशन निकालने के लिए अलग कौन से मेथड है, तो उस टाइम पे आप इन सभी मेथड्स को थोड़ा एक्सप्लेन करके उनके फॉर्मूलाज लिख के और एक एग्जांपल देके आप इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हो अगर वो सिक्सटीन मैक्स का क्वेश्चन है। तो फ्रीक्वेंसी मेथड क्या हो जाएगा, इसमें हम जो हमारी ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी और जो हमारी एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी है उनको कंपेयर करके चलते हैं। ठीक है, मतलब एक टाइप से कहें तो जो फ्रीक्वेंसी मेथड होता है इसको comparison of observed and expected frequency method भी बोलते हैं। तो इसके लिए हमारा ये फॉर्मूला होता है। तो इसके लिए क्या होगा, अगर वो हमारे दोनों इक्वल है तो वो इंडिपेंडेंट कहलाएंगे। पॉजिटिवली कब होंगे, जब ऑब्जर्व ज़्यादा हो एक्सपेक्टेड से, और नेगेटिवली कब होंगे, जब ऑब्जर्व कम हो एक्सपेक्टेड से। ठीक है, बस हमें ये फॉर्मूला अच्छे से याद रखना है कि एक्सपेक्टेड निकालने का ये फॉर्मूला होता है। तो जैसे हमें यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया था, ए हमारा 470 है, बी 620 है, ए बी 320 है, एन 1000 है। तो आप टेबल भी बना कर सकते हो नॉर्मली। तो हमें ये देखना है कि ए बी इंडिपेंडेंट है या नहीं। तो हमने भाई ऑब्जर्व तो हमारे पास जैसे है 320 है, ठीक है, ए बी और हमें ये दे रहा है एक्सपेक्टेड और निकालना था ए बी का तो टोटल ए लिया टोटल बी लिया, उसको टोटल एन से डिवाइड कर दिया तो वहाँ से हमारा एक्सपेक्टेड कितना आ गया, दो सौ इक्यानवे पॉइंट चार आ गया। तो हमने कंपेयर किया तो हमारा ये ऑब्जर्व ज़्यादा है तो मतलब ये हमारा क्या होगा, पॉजिटिवली एसोसिएटेड हो जाएगा। ठीक है, ऐसे यहाँ पे ये हमें दे रखा था। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने डाटा कैलकुलेट किया, उसको कंपेयर किया, तो यहाँ पे ऑब्जर्व एक्सपेक्टेड से ज़्यादा है तो भी पॉजिटिवली होगा, यहाँ पे हमारा ऑब्जर्व एक्सपेक्टेड से ज़्यादा है तो भी पॉजिटिवली है, यहाँ पे हमारा ऑब्जर्व कम एक्सपेक्टेड से तो नेगेटिवली एसोसिएटेड है। तो बस हमें ये चेक करना है कि ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो हमारी एक्सपेक्टेड से तो वो हमारा पॉजिटिवली होगा, अगर कम हो गई तो नेगेटिव होगा, और दोनों इक्वल होंगे तो इंडिपेंडेंट केस होगा। ठीक है, लिमिटेशन यही बता रखी है इसकी कि ये सिर्फ नेचर ऑफ एसोसिएशन बताता है, ये नहीं बताता कि कितना डिग्री ऑफ एसोसिएशन है, कितना रिलेशन है उनके बीच में, कितना चेंजमेंट आ रहा है। ठीक है, फिर बात आता है प्रोपोर्शन मेथड की। तो प्रोपोर्शन मेथड में क्या हो गया, दो एट्रीब्यूट होंगे, उनके बीच में प्रोपोर्शन को कैलकुलेट, प्रोपोर्शन मतलब एक रेशियो, ठीक है, कि proportion of B in A's, तो हम इसके लिए निकालेंगे कि भाई ए के साथ निकालना है तो ए बी अपॉन में ए, और अगर बी का हम अल्फा के साथ निकालना है तो अल्फा बी अपॉन में अल्फा, ठीक है, जिसके साथ निकालो उसी से मल्टीप्लाई उसी से डिवाइड। इंडिपेंडेंट दोनों इक्वल होंगे। पॉजिटिवली एसोसिएटेड में हमारा जो बी का ए पे है वो ज़्यादा होगा हमारा बी का अल्फा पे, नेगेटिवली एसोसिएटेड में ये कम होगा। ठीक है, फिर जैसे हमें यहाँ पे ये बता भी रखा है भाई अलग अलग, जैसे अलग अलग हम एट्रीब्यूट्स के साथ कंपेयर करके चले तो क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकते हैं। जैसे यहाँ पे हमें दिया ए भी दो इंडिपेंडेंट इवेंट्स हैं, पॉजिटिवली एसोसिएटेड है, नेगेटिवली, ये हमें बताना है। तो ये हमें चार रो वैल्यूज दी गई थी, ठीक है, तो हमें मेथड को यूज़ करना था, proportion of B in A निकालना था। तो देखो ए बी है हमारे पास, ठीक है, बी वो हमने यहाँ पे रखा, ए दे रखा है, उससे हमने इसको डिवाइड किया तो हमारा ये आ गया इतना। आप इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करो ना करो वो डिपेंड करता है। फिर हमने बी का अल्फा पे निकाला, ठीक है, तो ये हमारा अल्फा बी भी दे रखा है और अल्फा भी दे रखा है, इससे डिवाइड किया तो ये हमारा सिक्सटी सिक्स आया। तो हमारा क्या है, ये हमारा ज़्यादा है हमारे अल, बी, अल्फा के साथ जो रिलेशन है उससे, तो ये क्या होगा हमारा पॉजिटिवली एसोसिएटेड। ठीक है, बस आपको फॉर्मूलाज याद होना ज़्यादा ज़रूरी है। अब बात आती है यूल कोफिशिएंट ऑफ एसोसिएशन। तो जो प्रोफेसर यूल है उसने भैया हमें ना ये बताया था कि डिग्री के बारे में बताया था कि कितना डिग्री ऑफ एसोसिएशन है दो एट्रीब्यूट्स के बीच में, ठीक है। इसको इसने क्यू से डिनोट किया था और इसका ये फॉर्मूला बताया था कि, कि जो भी हमारे एट्रीब्यूट्स हैं उनके हम क्रॉस में मल्टीप्लाई करके एक बार तो जोड़ दे और एक बार घटा दे, तो घटाना ऊपर आएगा और जोड़ना नीचे आएगा, ठीक है। ये हमारा जैसे अगर वो जीरो इक्वल आ जाता है क्यू, मतलब जो यूल ने जो कोफिशिएंट दिया था वो, तो, तो वो कोई भी मतलब एसोसिएशन नहीं है। अगर वो पॉजिटिव आ जाता है मतलब प्लस वन से ज़्यादा आ जाता है तो पॉजिटिव होगा और माइनस में ज़्यादा आ जाता है वन से तो नेगेटिव होगा, ठीक है। एक बार क्रॉस में किया, फिर एक बार तो इनको घटाना है एक दूसरे में से और एक बार जोड़ना है। जैसे यहाँ पे दे रखा था हमें तो हमने क्या किया, चालीस की बारह से मल्टीप्लाई की एक बार और तैंतीस की तीन से। तो एक बार तो चालीस की बारह से की, उसमें से तैंतीस की तीन से की घटा दे और एक बार इन दोनों को जोड़ दे। तो हमें यहाँ पॉजिटिव आया तो पॉजिटिवली उनके बीच में रिलेशन होगा। तो ऐसे ये सारे क्वेश्चन हमें दिए गए हैं, ठीक है। तो हम इनको ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं। फिर भी अगर कोई भी कंफ्यूजन रहता है तो आप कमेंट करके वो क्वेश्चन पूछ सकते हो। अब बात आती है हमारे कोफिशिएंट ऑफ कोलिगेशन के ऊपर। तो प्रोफेसर यूज ने दूसरा कोफिशिएंट जिसको कोफिशिएंट ऑफ कोलिगेशन देते हैं ना, वो भी दिया था। इसको हमने गामा से रिप्रेजेंट किया था, ठीक है। तो इसको निकालने का क्या तरीका था, वो ही फॉर्मूला था, बस इसको अंडर रूट फॉर्म में उसने रिप्रेजेंट कर दिया था, ठीक है। इसको आप ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। और फिर रिलेशनशिप निकालने के लिए कोफिशिएंट ऑफ एसोसिएशन के साथ उसने ये फॉर्मूला दिया था कि टू गामा अपॉन में वन प्लस गामा का स्क्वायर। तो ये हमें दे रखा था, वही मल्ट क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, वैल्यूज आएंगी। आप इस टाइप से फिर ब्रैकेट्स में है करना है आपको इनको, और फिर यहाँ से जो वैल्यूज आएगी वो, और इस क्यू इक्वल टू जो हमारा फॉर्मूला है रिलेशन निकालने वाला उसमें पुटअप कर देना है, ठीक है। अब बस आपको फॉर्मूला अच्छे से याद होना जरूरी है और कैसे कैलकुलेट करना है। इसके न्यूमेरिकल रियल में बहुत ज़्यादा ईजी हो जाते हैं। अब बात आता है कोफिशिएंट ऑफ कंटीजेंसी। तो इसको इसको दिया गया था प्रोफेसर कार्ल पियर्सन के द्वारा और इसको सी से डिनोट किया गया था। इसको निकालने के लिए हमें काई स्क्वायर निकालना होता है। काई काई ये हमारा अलग से चैप्टर भी है। तो इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी निकालेंगे हर सेल की, ठीक है। हर सेल मतलब जैसे ये एक सेल है, ये एक सेल है, ये एक सेल है, ये एक सेल है, ठीक है, जैसे कंप्यूटर में भी होती है। फिर वो निकालने के बाद हम ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी में से एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी को घटाएंगे और फिर उसका स्क्वायर करेंगे, फिर होल स्क्वायर वाले को ही एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी से घटा देंगे, फिर इस फॉर्मूले में पुट कर देंगे, वहां से हमारे काई स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी, जैसे ये हमें दे रखा था, ठीक है। इसमें हमने क्या किया, पहले तो हमने एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी निकाल, जैसे ए बी निकालनी है तो क्या करेंगे, ए का टोटल बी का टोटल अपॉन में टोटल ओवरऑल जो टोटल है उससे डिवाइड किया। जैसे अल्फा बी का निकालना है तो अल्फा का टोटल बीटा का मतलब बी है तो बी का टोटल, ठीक है, और अपॉन में एन। तो ये सारी हमने एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसीज निकाल ली। यहाँ पे हमने एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी रख दी, ये हमारी ऑब्जर्व हमें दी गई है। अब एक्सपेक्टेड को ऑब्जर्व में से घटा देंगे, इसका फिर यहाँ पे होल स्क्वायर करेंगे। अब ये होल स्क्वायर आ गया तो इसको इस इस एक्सपेक्टेड फ्रीक्वेंसी से क्या करना है, हमें डिवाइड करना है। फिर जो भी वैल्यू है उसको जोड़ना है और वो हमें यहाँ पे फॉर्मूले में पुट करना है, क्योंकि ये काई की वैल्यू होगी काई स्क्वायर की, तो यहाँ पे पुट कर देंगे तो कोफिशिएंट ऑफ कंटीजेंसी आ जाएगा, ठीक है। अब ये हमारा ऐसे यहाँ पे हमें बस थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स के फॉर्म में दे रखा है और कुछ नहीं होगा। यहाँ पे जो हमारा एट्रीब्यूट्स है वो तीन हो गए, मतलब एक से ज़्यादा हो गए। अब तक हम टू बाई टू मैट्रिक्स में पढ़ रहे थे, ठीक है। तो ये हमारा छोटा सा चैप्टर था। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। पहले बार मेरे चैनल पे हैं तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.